सवाल लिंगराज मंदिर स्थित है। A Bhubaneswar, B Bijapur, C Kolkata, D Varanasi. सही उत्तर है ए भुवनेश्वर। सवाल निम्नलिखित में से कौन सा उड़ीसा में सबसे बड़ा और सबसे ऊंचा जीवित मंदिर है? ए ब्रह्मेश्वर मंदिर, बी जगन्नाथ मंदिर, सी लिंगराज मंदिर, डी राजरानी मंदिर। सही उत्तर है सी लिंगराज मंदिर। सवाल जगन्नाथ मंदिर किस राज्य में स्थित है? A Bengal, B Orissa, C Kerala, D Uttar Pradesh. सही उत्तर है बी उड़ीसा। सवाल भुवनेश्वर और पुरी के मंदिर बने थे। ए नागर शैली, बी द्रविड़ शैली, सी बेसरा शैली, डी उपर्युक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर है ए नागर शैली। सवाल अंकोर वाट विष्णु मंदिर स्थित है। A Java, B Sumatra, C Cambodia, D Champa. सही उत्तर है सी कंबोडिया। सवाल अंकोर वाट मंदिर परिसर किस देश में स्थित है? A Indonesia, B Myanmar, C Sri Lanka, D Kampuchea. सही उत्तर है डी कंप्यूचिया। सवाल बोरोबुदुर स्तूप कहाँ स्थित है? A Cambodia, B Java, C Sumatra, D Borneo. सही उत्तर है बी जावा। सवाल सूर्यवर्मन दो के शासनकाल के दौरान किस विशाल मंदिर का प्रारंभिक डिजाइन और निर्माण हुआ था? ए श्री मरियम्मन मंदिर, बी अंकोर वाट मंदिर, सी बातू गुफाओं मंदिर, डी कामाख्या मंदिर।
सही उत्तर है बी अंकोर वाट मंदिर। सवाल द्रविड़ शैली के मंदिरों को गोपुरम कहा जाता है। ए अभयारण्य, बी दीवारों पर पेंटिंग, सी शिखर, डी गेट के रास्ते पर सजावटी और बहुमंजिला संरचनाएं। सही उत्तर है डी गेट के रास्ते पर सजावटी और बहुमंजिला संरचनाएं। सवाल महाबलीपुरम के रॉक कट मंदिरों का निर्माण किसके द्वारा किया गया था? A Pallava, B Chola, C Chalukya, D Rashtrakuta. सही उत्तर है ए पल्लव।